हेलो दोस्तों, तो आज अपने बेटे की पसंद पर ये ख़ास पुलाव की डिश बना रही हूँ जो आपको भी ज़रूर पसंद आएगी। बहुत ही टेस्टी एकदम खिली खिली पुलाव बनेगी और साथ में बनेगा ये ज़बरदस्त वाला रायता। और एकदम बेट लगा सकती हूँ कि ये आपने अभी तक बिल्कुल नहीं खाया होगा, बिल्कुल नई डिश है। तो चलिए बनाना शुरू करें क्या? बिल्कुल। तो चलिए, हमारे यहाँ जब बंगाल में पुलाव बनाया जाता है ना, तो ज़रूरी बिल्कुल नहीं है कि बासमती राइस लिया जाए। इसके लिए हम लेते हैं गोविंदो भोग राइस, जिसकी खीर बनती है ना, वही वाली राइस लेते हैं। यहाँ पर इसी की पुलाव बनती है, ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। और इसके लिए मैंने एक कप ये लिया है चावल और उसे धो लिया है, धोकर छोड़ दिया है। और उसके बाद उसमें डालने के लिए कुछ सब्जियां भी डालेंगे और पनीर भी डालेंगे। paneer pulao है तो कुछ सब्जियां हमने ले ली है, जिसमें गाजर है, शिमला मिर्च है, बीन्स है और सबको कट कर लिया है। तो ये जादू से कट कर लिया है, जी हाँ। और इसको इसी तरह से रफ़ चॉप किया है, बिल्कुल बारीक, हमें फाइन चॉप नहीं करना है। एकदम जो मीडियम स्टैंडर्ड साइज़ जो बड़े बड़े टुकड़े होते हैं ना, वो लिया है हमने। तो ये लीजिए, गाजर है, आलू है, सब सारी चीज़ें काट ली, साथ में अदरक और मिर्ची भी काट ली है। तो चलिए अब हम करते हैं आगे का प्रोसेस। और आगे का प्रोसेस करने के लिए हमने लिया है 200 ग्राम पनीर। तो पनीर की क्वांटिटी तो कम ज़्यादा आप कर सकते हैं और उसे स्टैंडर्ड जितना बड़ा पीस आपको चाहिए वो आप काट ले। तो स्टैंडर्ड तरीके से ये काट लिया है हमने। पनीर एकदम सॉफ्ट है हमारा। चलिए अब आगे के प्रोसेस में तेल हमने गरम कर लिया है और उसमें डाल दिया सबसे पहले जो ड्राई फ्रूट्स डालने वाली हूँ ना मैं, वो काजू डाल दिया है, उसे भी भून कर थोड़ा सा निकाल लिया है। और उसके बाद ये है किशमिश, और किशमिश को भी हम अच्छी तरह से भून कर निकाल लेंगे। और मेनली मैंने काजू किशमिश डाला है, आप बादाम वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद उसी गर्मा गर्म तेल में हमने डाल देना है ये पनीर, और पनीर को भी फटाफट से ये एकदम लाल लाल भून लेना है हमें। बिल्कुल इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना कि वो चूई होगा, कुछ नहीं होगा, बिल्कुल भी कुछ नहीं होने वाला है। इसी तरह से लाल लाल पनीर ही आप डालेंगे तो देखने में भी अच्छे लगेंगे और खाने में भी स्वादिष्ट लगने वाले हैं। तो ये लो भाई, ये हमारे पनीर फ्राई हो गए। अब लीजिए, अब होगा असली जो काम है ना पुलाव बनाने का, वो हम आगे करेंगे। तो ये लीजिए, अब पनीर तो फ्राई कर लिया है, तो क्या सब्जियां कच्ची रहेंगी? बिल्कुल नहीं, सब्जियों को भी एक एक करके हमें फ्राई कर लेना है। तो सब्जियों को फ्राई करने में ध्यान ये रखना है कि जो एक साथ, यानी कि थोड़ी जो हार्ड सब्ज़ी होती है वो हमने एक साथ फ्राई किया है, और जो सॉफ्ट सब्जियां होती हैं वो हम एक साथ में फ्राई करेंगे। तो ये लीजिए, ये फ्राई कर लिया है। ये देखो, ये जो ये ये सारी चीज़ें जो सब्जियां हैं ना, ये देखिए शिमला मिर्च है, बीन्स है, ये सारी चीज़ें मैंने फ्राई कर ली हैं बिल्कुल। अब इसके बाद उसी गरम तेल में मैंने डाल दिया ज़ीरा, ये तेज़ पत्ते और कुछ खड़े मसाले।
और ये लो, और जो इसमें ना मैंने थोड़ा सा घी भी डाल दिया था इस तेल में। उसके बाद हमें डाल देना है ये प्याज। जी हाँ, इसमें प्याज डाल रही हूँ। कई लोग पुलाव में प्याज नहीं डालते हैं तो वो ना कर सकते हैं, लेकिन मैं डालती हूँ, मुझे अच्छे लगते हैं, हमारे घर में सभी को अच्छे लगते हैं। तो प्याज को भी हमें थोड़ा सा लाल करके भून लेना है। तो ये प्याज को भी लाल करके भून रही हूँ। और साथ में ये देखिए लहसुन अदरक का पेस्ट है। पाँच मिनट प्याज भूनने भूनने के बाद ये लहसुन अदरक का हम पेस्ट इसमें डाल देंगे। ये लहसुन अदरक का पेस्ट भी मैंने डाल दिया है। और इसके बाद ये लीजिए अच्छी तरह से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। इसके बाद ये नमक स्वाद के अनुसार डाल देना है। और ये चावल जो 10 मिनट पहले मैंने धोकर रखे थे ना, वो हमें डाल देना है। और अब ख़ास बात है, ये जो हमारे तरफ पुलाव बनते हैं ये इसी तरीके से बनता है। ये जो चावल है ना, ये लहसुन अदरक के पेस्ट और प्याज के साथ इसे हमें भूनना है। ये हम अच्छी तरह से इन्हें भूनेंगे। तो ये लीजिए इस तरह से भूनेंगे जब तक कि हमें ड्राई ड्राई से ना हो जाए। ये लीजिए, इसे भूनने में आपको 10 मिनट लग जाएंगे। तो ये बिल्कुल चावल ड्राई ड्राई सा होने लगा है। और चावल को भूनना जो आपको दिखेगा कि चावल पहले के जो उसका टेक्सचर कैसा था और अभी उसका टेक्सचर कैसा हो गया, आप बिल्कुल इसे देख पाएंगे। तो मैं देखिए एकदम नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ। चावल थोड़े से भुने भुने से हो गए और टाइम बता दूँ 10 मिनट। 10 मिनट आपको मीडियम फ्लेम पर, हाई पे नहीं, मीडियम फ्लेम पे लग जाएंगे। और दूसरी तरफ मैंने पानी उबलने के लिए चढ़ा दिया था। अब पानी कितना चाहिए, वही स्टैंडर्ड, जितना चावल हो उसका दुगुना पानी, यानी एक कप मैंने अगर चावल लिया है तो दो कप मैंने इसमें पानी डाला है। पानी हल्का सा गर्म डाला है मैंने, बिल्कुल खौलता हुआ नहीं है, लेकिन आप पानी खौला कर भी डाल सकते हैं, लेकिन गर्म तो आपको डालना ही डालना है। तो ये मैंने पानी डाल दिया है। इसे एक उबाल आने के लिए थोड़ा सा ढक दूंगी, बस एक उबाल। तो ये लीजिए एक उबाल आ गया है। इसके बाद ये सारी सब्जियां जो हमने तल कर रखी थी वो डाल देना है। और हमें ये ड्राई फ्रूट्स है ना, ये भी इसमें सारे डाल देने हैं। लेकिन पनीर अभी बिल्कुल नहीं डालूंगी, क्योंकि पनीर अभी डालने से उसका टेक्सचर पूरा ख़राब हो जाएगा। तो बस सब्जियों को हमने डाल दिया है, अच्छी तरह से मिला दिया है, नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे कर दिया है। और उसके बाद देखिए इसी तरह से जब पानी हल्का हल्का सा उसमें रहे और वो उबलता रहे, बस इस समय इसे आप ढक दें। और ढक के बिल्कुल सिम, ये देखिए बिल्कुल सिम पर मैंने कर दिया है। और सिम पर 10 से 15 मिनट तक अभी आप इसे पकने दें। तो ये लीजिए 15 मिनट के बाद पुलाव हमारे किस तरह से खिले खिले तैयार हैं, आप देखिए। पुलाव बनकर बिल्कुल तैयार है। और अब हमने जो पनीर रखा था ना, ये पनीर भी हमें इसमें ऐड कर देना है। साथ में थोड़ी सी खुशबू के लिए धनिया की पत्तियां डाल दें। ये ऑप्शनल है भाई, अगर हो तो डालें वरना ना डालें। और अच्छी तरह से नीचे ऊपर मिक्स कर दें। तो ये देखिए अब पुलाव की रंगत भी बदल गई है और पुलाव एकदम खिले खिले अच्छे बने भी हैं।
है ना। तो बस मज़ा आ जाएगा। घर में किसी भी तरह की छोटी मोटी पार्टी हो ना तो ये पुलाव बनाइए। और फ्राइड राइस वगैरह तो आपने बहुत बनाए हैं ना, तो बस यहाँ पर ये देखिए ये बंद हो गया हमारा गैस, बस ख़त्म। उसे आप स्टैंडिंग टाइम दे दें। अब बनाएंगे हम वो रायता बिल्कुल अलग तरीके का। उसके लिए मैंने तेल गरम कर लिया है, तेल में डाला है ज़ीरा और ये अदरक और ये मिर्ची डाली है, साथ में ये डाला है लहसुन मैंने थोड़ा सा, है ना। तो आप सोच रहे होंगे ना किस तरह का रायता बन रहा है भाई, बे जी हाँ बिल्कुल तड़के वाला रायता बन रहा है। और साथ में ये डाल दिया है मैंने लंबे कटे हुए प्याज डाल दिए हैं। तो अब इन्हें हमें अच्छी तरह से थोड़ा सा लाल होने तक भून लेना है। प्याज को जब अच्छी तरह से भूनते हैं ना तो उसका जो अरोमा होता है ना, उसकी जो खुशबू होती है ना, मज़ा आ जाता है सचमुच। तो ये लीजिए, और उसमें साथ में मैंने हल्दी और मिर्ची भी डाल दी है, तो वो शॉर्ट लेना मैं भूल गई थी। और साथ में नमक डाल दिया है और प्याज हमारे अच्छी तरह से भून गए हैं। अब मैं देखिए, ये देखिए एक कप दही को अच्छी तरह से फेंट कर और थोड़ा सा पतला बनाकर उसे डाल दिया है। तो ये लीजिए, और यहाँ पर गैस बिल्कुल सिम कर दे या बंद कर दे, वरना दही आपके फट जाएंगे। साथ में थोड़ी सी चीनी और ये धनिया की पत्तियाँ भी मैंने डाल दी हैं। धनिया की पत्तियाँ यहाँ पर बिल्कुल मस्ट है, एकदम स्किप नहीं कीजिएगा, बहुत अच्छा स्वाद आने वाला है। तो ये लीजिए, ये हमारा फटाफट वाला रायता भी तैयार हो गया है। और ये देख लें हमारे पुलाव का क्या हाल है। दस मिनट स्टैंडिंग टाइम दिया था मैंने, गैस बंद कर दिया था। ये लो भाई, वाह जो खुशबू आ रही है ना, काश मैं खुशबू आप तक पहुंचा पाती। वाह सच में ज़बरदस्त है ये। तो ये लीजिए, ये हमारा पुलाव तैयार है और चलिए सर्व कर देते हैं। तो अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और भी वीडियोस देखने के लिए, अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए, और साथ में उसे एक लाइक कर दें, है ना। तो चलिए ये लीजिए सर्व हो गया है हमारा। तो पूरे पूरा परिवार ना पूछेगा भाई कैसे बनाया, कैसे बनाया, कैसे बनाया, है ना। एक अच्छे से इंटरेस्टिंग से रेसिपी। तो मैं आपको मिलती हूँ मेरे अगले इंटरेस्टिंग से रेसिपी में। तब तक के लिए bye bye and have a nice day.